आदाप और नमस्कार मैं हूँ सुल्तान कुरेशी और आप देख रहे हैं भीवन्डी समय निउस AIMIM के चीफ असद्दुद्दीन OVC ने दावा किया है कि मेरट से लोटते वक्त उनकी गाड़ी पर हमला हुआ है उन्होंने कहा कि 6000 सी टोल गेट पर मेरी गाड़ी पर गोलियां चलाई गई चार राउंड फायर हुए तीन चार लोग थे सब के सब भाग गए और हत्यार वहीं छोड़ गए मेरी गाड़ी पंचर भी हो गई मैं दूसरी गाड़ी में बैट कर वहां से निकला फिल्कुवा के पास जो टोल गेट है वहां पर हम पहुँचे हमारे साथ चार गाड़ियां थी हमारी गाड़ी के सामें हाजी साब की टाटा सफारी थी जो पीछे आपके और हमारी गाड़ी की पीछे और दो फॉसरी नर थे तो जैसा हम टोल गेट के खरीब गाड़ी स्लो हमला हो रहा हमारी गारी सोने बड़ी कुछ एक तिंकिंग से इस गाड़ी को पुष किया यह सफारी को और वहाँ से निकले हैं फिर और उबादीजीब करें तो एक और आवाज नने टुनिंग से टीन से चार रांड की एक गोली शायद और एक निशाने लेफ साइड मटगाट के ऊपर तो हम जब गाडी से आगे बढ़े तो हमारा क्योंकि हमारी गाडी से गाड़ी को हमने पुश किया राइट साइड का टेर पॉंचर हो गया फिर वहां एक फ्लाय ओवर है इस गाड़ी में बट गए और दिल्ली को आगे क्यों हमको लगा कि रिकी कर रहे थे फालो कर रहे थे हमको असदुदीन ओवेसी के काफिले पर फाइरिंग मामले में उत्तर प्रदेश पुलिस एक्षन में आ गई है यूपी पुलिस ने असदुदीन ओवेसी के काफिले पर फाइरिंग मामले में एक संदिग्द को हिरासत में लिया है और एका रुपी को गिरफतार किया गया है यूपी पुलिस के ADG Law and Order प्रशांत कुमार ने कहा है कि पुलिस को इस मामले में एहम सुराग मिले हैं जल्द ही इस पूरे मामले का खुलासा होगा उसके पास से एक अवैद 9 एमम की पिस्टल बरामत हुई है वीडियो फुटेज के आधार पे अन्य कारवाईया आगे पर चली थे घटना के क्या कारण थे और इस साजिश में या इस घटना में कौन-कौन विक्ति शामिल है इसकी पूरी जानकारी पूरी जांच परताल के ब वही हापुड के पिल्खुआ में छिजार सी टोल बैरियर के पास ओवेसी की काफले पर हमले के मामले में मेरट रेंच के आईजी प्रवीन कुमार ने इस घटना पर कहा है कि एक संदिक आरोपी को हिरासत में लिया गया है आरोपी से पूछताच की जा रही है और उसके बा हुआ है उसको हिरासत में लिया गया उसके पूछताच की जा रही है पूरी घटना के बारे में गहराई से सभी पहलों प्रिलिम्नरी है सारी चीजे वह यहां से आये यहां पर दो लोग थे यह भी इंविस्टिकेट करना है कि साथ में थे यहां पहले से ख़ले हुए थे उ पताया जा रहा है कि यूपी चुनाव के सिलसले में जब ओवेसी मेरट से दिल्ली की और रवाना हो रहे थे तभी छिजार से टोल प्लाजा पर उनके काफिले पर फाइरिंग हुई फाइरिंग करने वाले तीन चार की संख्या में थे जो फरार हो गए ओवेसी की कार्ड प की एक दो गाड़ी पंचर भी हो गई ओविसी की काफिले पर हुए हमले की समाजवादी पार्टी ने निंदा की है समाजवादी पार्टी ने एक ट्वीट कर कहा है कि लोगतंत्र में किसी भी तरह की हिंसा की कोई जगए नहीं होनी चाहिए ए आइम आइम के राष्ट्रे अध्यक्ष की गाड़ी पर गोली चलने की खबर बेहत दुखद और निंदनी है घटना के जिम्मेदारों पर कठोर कारवाई हो